दोस्तों आज हमारे पास है एक बहुत ही कमाल की मशीन, ये है agaro की welding machine. आज के वीडियो में हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, रिव्यू करेंगे, इसे यूज़ करके देखेंगे। जी हाँ, हम इससे वेल्डिंग करके देखने वाले हैं। तो फटाफट से सबसे पहले इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो देख लेते हैं, देखते हैं इसके अंदर हमें क्या-क्या एसेसरीज देखने को मिलती हैं। यहाँ सबसे पहले हमें एक यूज़र मैनुअल देखने को मिल जाता है। इसके अंदर सारी डिटेल दी गई है, कैसे हमें इसे यूज़ करना है, क्या-क्या प्रिकॉशंस रखनी है। इस प्रोडक्ट पर हमें पूरे एक साल की वारंटी मिल जाती है। इसके अलावा यहाँ पर एक फेस गार्ड दिया गया है। फेस की सुरक्षा बहुत ज़रूरी है। जब हम वेल्डिंग कर रहे होंगे तो इसे हमें अपने फेस के आगे रखना है, जिससे हमारा फेस सेफ रहेगा। यहाँ पर दो ग्लासेस भी दिए गए हैं। ये ग्लास हमारी आईज को पूरी तरह से सेफ रखेंगे। तो एक एक्स्ट्रा ग्लास यहाँ पर दिया गया है और एक मैं यहाँ पर अटैच करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर बहुत ही आसानी से हम इसे अटैच कर सकते हैं। यहाँ पर मैं इसे लगा दे रहा हूँ। अब ये यहाँ पर लग चुका है और फ्रंट साइड से आप देखोगे तो कुछ इस तरह से ये दिखाई देगा। और जब भी आपको वेल्डिंग करनी है तो ये आपको ज़रूर लगाना है, ज़रूर इसका ध्यान रखना है। इसके बिना अगर आप करोगे तो आपकी आइज़ ख़राब हो सकती है, फेस भी जल सकता है। तो काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का ये फेस गार्ड यहाँ पर दिया गया है। इसे हम यहाँ से मोड़ भी सकते हैं। ये एक लॉकिंग सिस्टम टाइप का दिया गया है। इस तरह से हम इसे मोड़ कर इसको शेप में ला सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे इस तरह से मोड़ के यहाँ पर लॉक कर दिया है। अब आप देखो इसका शेप कुछ इस तरह का दिखाई देगा। क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मुझे लग रही है। इसके साथ ये हैंडल दिया गया है। इस हैंडल को हम यहाँ पर अटैच कर लेंगे और इसी हैंडल को पकड़कर हम इस तरह से अपने फेस के आगे रखेंगे और उसके बाद ही वेल्डिंग करेंगे। तो ये प्रोटेक्शन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसे फ़िलहाल हम रख देते हैं साइड में और यहाँ पर जो एक्स्ट्रा ग्लास है इसे भी हम संभाल के रख लेंगे, आगे हो सकता है कभी इसकी ज़रूरत पड़ जाए। इसके अलावा यहाँ पर एक स्ट्रैप दिया गया है जिससे हम इसे ईजीली अपने शोल्डर पर हैंग भी कर सकते हैं। यहाँ पर एक ब्रश दिया गया है जिसमें लोहे के ब्रशेस दिए गए हैं, जिससे हम जिस सरफेस पर वेल्डिंग कर रहे हैं उसे हम क्लीन कर सकते हैं। इसके अलावा ऊपर की साइड यहाँ पर एक हैमर जैसी शेप दी गई है। जैसे वेल्डिंग जब हम करते हैं तो कुछ एक्स्ट्रा वेल्डिंग उस पर लगा रह जाता है, तो उसे हम इससे रिमूव कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर हमें मिलती हैं दो केबल्स। इस तरह की अच्छी क्वालिटी की, बेहतरीन क्वालिटी की केबल्स यहाँ पर दी गई हैं। इनमें से मैं आपको दिखा देता हूँ, एक केबल ये है इसके एक एंड पर आपको इस तरह का कनेक्टर देखने को मिल जाएगा। ये जो कनेक्टर है पूरी तरह से कॉपर का लग रहा है मुझे ये कनेक्टर और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। दूसरे एंड पर इस तरह का कनेक्टर दिया गया है जिसमें हमें अपनी वेल्डिंग रॉड लगानी होती है, जिसे हम इलेक्ट्रोड बोलते हैं। इसके अंदर हमें वो रॉड लगानी होगी। इसमें आप 1.6 mm से लेके 5 mm तक की रॉड का यूज़ कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की केबल ये लग रही है। 16 स्क्वायर mm की केबल है ये। और यहाँ पर ये है इसकी दूसरी केबल, ये हमें अर्थिंग में यूज़ होगी। तो यहाँ पर भी इस तरह का कनेक्टर दिया गया है। इस केबल को हम अर्थिंग के लिए यूज़ करेंगे। जिस पर हम वेल्डिंग करते हैं वहाँ पर हमें इसे अटैच करना होता है। बेसिकली ये पॉजिटिव वाली केबल है और इसमें अंदर आप देख रहे हो यहाँ पर भी कॉपर का पूरा इस तरह का वायर वगैरह दिया गया है जिससे प्रॉपर तरीके से ये कनेक्ट हो जाए। तो केबल काफ़ी अच्छी है। ये भी 16 mm स्क्वायर की केबल है, अच्छी क्वालिटी की केबल है। दो केबल्स हमें इसके साथ मिल जाती हैं, दोनों को हम साइड में रख देते हैं। ये है हमारी मशीन, welding machine है। ये agaro की welding machine है और बहुत ज़्यादा भारी नहीं है, केवल 3.2 केजी इसका वेट है। Agaro WM2145 IGBT technology पर ये बेस्ड है। IGBT technology इसके अंदर दी गई है और इस साइड यहाँ पर कूलिंग के लिए एयर वेंट्स दिए गए हैं और यहाँ पर हैंडल पकड़कर आप उठा सकते हो। इसका स्ट्रैप अगर आप इसमें अटैच कर लोगे तो आप इसे कंधे पर भी लटका के वेल्डिंग कर सकते हो। अगर आपको ऊपर कहीं वेल्डिंग करनी हो कर सकते हो। इस साइड आप देखोगे यहाँ पर इसके सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर एक डिस्प्ले दिया गया है जिस पर आपका एम्पियर वगैरह शो होंगे और नीचे है Agaro WM2145। यहाँ पर पावर इंडिकेटर दिया गया है, ओवर करंट इंडिकेटर दिया गया है और एरर इंडिकेटर दिया गया है। नीचे दो नॉब दी गई हैं, पहली वाली नॉब से आप इसके एम्पियर को सेट कर सकते हो। इसके अलावा जो दूसरी नॉब है इससे आप इसके फोर्स को सेट कर सकते हो। यहाँ पर हम 20 से लेके 220 एम्पियर तक सेट कर सकते हैं। नीचे दो पोर्ट दिए गए हैं, ऊपर वाला पॉजिटिव है और नीचे वाला नेगेटिव है। जो केबल्स इसके साथ आई हैं वो हमें इन पोर्ट के ऊपर कनेक्ट कर देनी है। तो क्वालिटी मुझे इसकी काफ़ी बढ़िया लग रही है और काफ़ी यूज़फुल है ये। आप अगर प्रोफेशनली भी यूज़ करना चाहो तो भी कर सकते हो। इस साइड यहाँ पर आप देख रहे हो पावर ऑन ऑफ का एक बटन दिया गया है, इसमें आपको पावर इंडिकेटर भी मिल जाता है। नीचे यहाँ पर कूलिंग के लिए एक फ़ैन दिया गया है जो कि काफ़ी बड़े साइज़ का एग्जॉस्ट फ़ैन है जो कि इसे पूरी तरह से कूल रखेगा। और यहाँ पर जो ये केबल दी गई है, केबल की क्वालिटी मुझे काफ़ी बढ़िया लग रही है। आप इसे किसी भी 16 एम्पियर के सॉकेट पर कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हो। काफ़ी अच्छी क्वालिटी की केबल लग रही है मुझे ये। तो बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी की प्रोफेशनल welding machine है। साइज है 27 बाई 12 बाई 18 सेंटीमीटर, वेट है लगभग 3 किलोग्राम। प्रोफेशनल welding machine है। Copper clad aluminium electrode holder इसके अंदर दिया गया है और यहाँ पर आप 1.6 एम mm से लेके 5 एम mm तक की वेल्डिंग रॉड यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है और कैरी करने में भी काफ़ी आसान है। इसके अलावा इसके अंदर over current, under current, overheat protection, overload protection, anti stick protection, सारी चीज़ें इसके अंदर मिल जाते हैं, सारे फंक्शंस इसके अंदर मिल जाते हैं। इसके अलावा इसके अंदर स्मार्ट फैन दिया गया है जो कि थर्मोस्टेट से ऑपरेट होता है, यानी जब इसमें हीट बहुत ज़्यादा हो जाएगी फैन अपने आप ऑन हो जाता है और जब हीट कम हो जाएगी तो फैन अपने आप ही कम हो जाता है, ऑफ हो जाता है। तो अब हम इसे यूज़ करके देखने वाले हैं। मैं इससे वेल्डिंग करके देखने वाला हूं। मैंने यहाँ पर सारा तामझाम इसका इकट्ठा कर लिया है। इसकी मैं एक वेल्डिंग रॉड भी मैं लेके आ गया हूँ और दो टुकड़े मैं लोहे के लेके आया हूँ, उन्हें यहाँ पर मैं वेल्ड करके दिखाने वाला हूँ। मैंने इसे पावर से कनेक्ट कर दिया है और इस केबल को हम यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे। जो हमारी पॉजिटिव केबल है, जो कि अर्थिंग केबल भी आप बोल सकते हो, उसे हमें यहाँ पर कनेक्ट कर देना है। और जो दूसरी केबल है इसे हमें कनेक्ट करना है इसके नीचे वाले पोर्ट पर, और जो रॉड लेके आए हैं वेल्डिंग वाली वो हम इसी के क्लैंप पर सेट करेंगे। तो मैं इसे यहाँ पर जोड़ दे रहा हूँ। दोनों केबल्स हमारी यहाँ पर लग चुकी हैं। इसके बाद यहाँ पर ये वाला जो हमारा लोहे के जो टुकड़े हैं इन्हें मैं जोड़ के देखने वाला हूँ, इन्हें मैं जोड़ूंगा। और यहाँ पर जो ब्रश है इससे पहले हम इसकी सरफेस को क्लीन कर लेते हैं।
तरह से। तो ये जो सारा जंग है ना, ये आपका साफ हो जाएगा, क्लीन कर लेना, ठीक है।
तो वेल्डिंग करने से पहले सरफेस को क्लीन करेंगे और उसके बाद ये जो अर्थिंग वाला क्लैंप है ये हमें जोड़ देना है। जिस चीज़ पर आपको वेल्डिंग करना है, जिसके साथ जोड़ना है, उसमें हमें इसे अर्थिंग कनेक्ट कर देनी है। और जो दूसरा वाला पीस है उसे हमें इसके ऊपर जहाँ भी जोड़ना हो इस तरह से रखेंगे। पहले हम मशीन को ऑन कर लेते हैं और ये रॉड जो मैं लेके आया हूँ, वेल्डिंग रॉड जिसे हम इलेक्ट्रोड बोलते हैं, इसे आपको यहाँ पर इस तरह से जोड़ लेना है। और सबसे ज़रूरी है ये हमारा फेस गार्ड, जब भी हम वेल्डिंग करेंगे इसे हमें अपने फेस के आगे रखना है। तो पहले मशीन को कर देते हैं ऑन, और मैंने इसके अंदर स्टेप भी लगा लिया है, इसे मैंने ऑन कर दिया है। अगर मशीन को आप कहीं ऊपर अगर कहीं वेल्डिंग कर रहे हो, खड़े होके, सीढ़ी पे खड़े होके, तो वो भी आप कर सकते हो स्टेप पर लगा के। यहाँ से हम इसके एम्पियर को सेट कर देते हैं। तो एम्पियर पर आपको ध्यान रखना है, अगर आप जिस पे वेल्डिंग कर रहे हो वो अगर मोटी धातु है तो आपको एम्पियर ज़्यादा रखने हैं, अगर आप पतले किसी वेल्डिंग कर रहे हो तो आपको कम रखने हैं। मैं यहाँ पर 130 एम्पियर सेट कर देता हूँ, क्योंकि मेरा जो मैं जिस पर वेल्ड करूँगा वो मीडियम क्वालिटी का है, मीडियम क्लास है, तो मैं 130 एम्पियर यहाँ पर सेट कर दूंगा। क्योंकि अगर जैसे आपकी धातु पतली है और आप एम्पियर ज़्यादा रखोगे तो उसमें होल हो जाएगा, छेद हो जाएगा, वेल्डिंग नहीं होगा। तो आपको एम्पियर कम रखने हैं अगर पतली है, और ज़्यादा हैवी है तो आपको ज़्यादा रखने हैं। और फोर्स को मैं यहाँ पर मीडियम रखता हूँ, फोर्स को मैंने बीच में कर दिया है, एम्पियर मैंने 131 सेट कर दिया है। और अब हम करेंगे वेल्डिंग। तो ये जो पीस है, ये वाला टुकड़ा है, मैं यहाँ पर इसको सेट कर देता हूँ। इस तरह से मैं यहाँ पर इसे रख दूंगा, क्योंकि वेल्डिंग वेल्डिंग मुझे आती नहीं है, पहली बार ही कर रहा हूँ। तो ये जो फेस गार्ड है मैं अपने फेस के आगे रखूँगा।
यहाँ पर आपको बहुत धीरे धीरे करना है इससे।
अब ये जो इसका हैमर जैसा इन्होंने दिया है, जैसे वेल्डिंग करते हैं ना तो कुछ एक्स्ट्रा वेल्डिंग वगैरह लगा रह जाता है, तो हम यहाँ से ठक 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 करके इसको ठोंक के इसे रिमूव कर सकते हैं।
ऐसे।
तो भैया वेल्डिंग हो गई हमारी कंप्लीट। आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया से यहाँ वेल्डिंग हो गई है। पहली बार ही मैंने वेल्डिंग की है, फिर भी काफ़ी अच्छी वेल्डिंग हो गई।
अब वेल्डिंग करना भाई एक बार में तो कोई चीज़ आ नहीं जाएगी, मैंने यहाँ पर ट्राई करके देखा, लेकिन अगर बार-बार इस चीज़ की प्रैक्टिस की जाए, दो चार दिन पाँच दिन अगर प्रैक्टिस की जाए तो काफ़ी अच्छे से मैं भी वेल्डिंग कर पाऊँगा। आपको ये welding machine कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।